Hi friends, my job channel में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए वैकेंसी है बीएसएफ की तरफ से, भारतीय वायुसेना की ग्रुप सी की रिक्रूटमेंट है, जिसमें आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन मैट्रिकुलेशन है। अगर आप क्लास टेंथ पास किए तो आवेदन कर सकते हैं। उसके साथ साथ आपका अगर I T I trade electrical, mechanical, plumbing, electrician, ये सारे ट्रेड का I T I certificate है तो आवेदन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट कौन सा है। तो ये रहा आपका डिस्प्ले के सामने, ये उसका ऑफिशियल वेबसाइट है जो भारतीय वायुसेना का वेबसाइट। इसमें आप रिक्रूटमेंट ओपनिंग जो मार्क किया उसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको नीचे ऑप्शन आएगा, उसमें आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं। ये देखिए करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग, इसमें दिखा है B S F group C engineer recruitment और उसमें व्यू डिटेल्स दिया है, उसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और राइट साइड में अप्लाई here दिया है, उसमें आप क्लिक करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या है उसके बारे में जानेंगे। उससे पहले आप अगर मेरा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए घंटी चिन्ह को दबाइए। वीडियो को स्किप ना करके लास्ट तक देखिए, उससे आपको आवेदन करने के लिए सुविधा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहा उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि वैकेंसी है ग्रुप सी पदवी के लिए, और उसमें अप्लाई मोड है ऑनलाइन। ऑनलाइन माध्यम से आप आवेदन कर सकते हैं। और उसमें कितना वैकेंसी है, क्या पोस्ट है जानेंगे। तो इसमें आपका A S I D M grade three के लिए जनरल कैंडिडेट के लिए एक वैकेंसी है। एच सी कारपेंटर के लिए जनरल के लिए दो वैकेंसी, ओ बी सी के लिए एक, एस टी कैंडिडेट के लिए एक, तो टोटल चार वैकेंसी है। एच सी प्लम्बर के लिए दो वैकेंसी है जनरल के लिए, टोटल दो ही वैकेंसी है। उसके बाद नेक्स्ट है कांस्टेबल सीवरमैन, उसके लिए एक वैकेंसी जनरल कैंडिडेट के लिए, एक वैकेंसी ओ बी सी के लिए, टोटल दो वैकेंसी है। कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर के लिए जनरल कैंडिडेट के लिए आठ, ई डब्ल्यू एस के लिए दो, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए छः, एस सी कैंडिडेट के लिए सात, एस टी कैंडिडेट के लिए एक, तो टोटल चौबीस वैकेंसी है, जिसमें आपको एक सर्विसमैन के लिए दो और वुमेन के लिए तीन रिजर्व है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक, जिसके लिए बारह जनरल कैंडिडेट के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए दो, ओ बी सी के लिए आठ, एस सी के लिए चार, एस टी के लिए दो, टोटल अट्ठाईस वैकेंसी है, जिसके लिए दो एक सर्विसमैन के लिए और चार आपका वोमेन कैंडिडेट के लिए। नेक्स्ट है कांस्टेबल mechanic sorry constable lineman, जिसके लिए जनरल कैंडिडेट के लिए छः, ई डब्ल्यू एस के लिए एक, ओ बी सी के लिए तीन, एस सी के लिए एक, तो टोटल ग्यारह वैकेंसी है। उसके लिए एक सर्विसमैन के लिए एक, वोमेन के लिए एक रिजर्व है। तो total number of vacancy general candidate के लिए बत्तीस, ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए उन्नीस, एस सी कैंडिडेट के लिए बारह, एस टी कैंडिडेट के लिए चार, तो ऑल टोटल वैकेंसी बहत्तर, जिसके लिए पाँच एक सर्विसमैन के लिए और आठ वोमेन कैंडिडेट के लिए। तो फ्रेंड्स ये था उसका वैकेंसी डिटेल्स। आइए जानेंगे उसके लिए आपको एज लिमिट क्या है। A S I draftsman grade three के लिए आपको अठारह से पच्चीस साल के अंदर होना चाहिए तो आवेदन कर सकते हैं। एच एस सी कारपेंटर के लिए अठारह से पच्चीस साल, एच सी प्लम्बर के लिए अठारह से पच्चीस साल, कांस्टेबल सीवरमैन के लिए अठारह से पच्चीस साल, कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर के लिए अठारह से पच्चीस साल, कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक के लिए अठारह से पच्चीस साल, कांस्टेबल लाइनमैन के लिए अठारह से पच्चीस साल। तो आप अठारह साल से पच्चीस साल के अंदर है तो आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद जानेंगे एज रिलैक्सेशन क्या है, कौन सा कैटेगरी में एज रिलैक्सेशन है। एस सी एस टी के लिए आपको पाँच साल का छूट है, ओ बी सी के लिए तीन साल, एक सर्विसमैन के लिए तीन साल, एक सर्विसमैन ओ बी सी के लिए छः साल, एक serviceman S C S T के लिए छः साल और एक serviceman S C S T के लिए आठ साल, गवर्नमेंट सर्विस अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए पाँच साल के लिए एज रिलैक्सेशन है। तो फ्रेंड्स उसके और अतिरिक्त एज रिलैक्सेशन दिया है जो कि डिस्क्रिप्शन में आप लिंक दिया हूँ, उसमें क्लिक करके आप नोटिफिकेशन पढ़ लेंगे तो आपको पूरा जानकारी मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं पोस्ट के लिए आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। A S I draftsman grade three के लिए आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन मेट्रिकुलेशन चाहिए और उसके साथ आप डिप्लोमा कोर्स किए रहेंगे ड्राफ्टमैन सिविल तो आवेदन कर सकते हैं। एच सी कारपेंटर पदवी के लिए आपका क्वालिफिकेशन चाहिए मेट्रिकुलेशन और उसमें आपका I T I trade carpenter जो कि तीन साल का उसका सर्टिफिकेट चाहिए। नेक्स्ट है एच सी प्लम्बर के लिए, उसके लिए आपको क्वालिफिकेशन मेट्रिकुलेशन पास, उसके साथ आपको I T I certificate चाहिए प्लम्बर ट्रेड का जो कि तीन साल की एक्सपीरियंस चाहिए। उसके बाद कांस्टेबल फायरमैन के लिए आपको क्वालिफिकेशन है मेट्रिकुलेशन पास और उसमें आपको एक्स मेंटेनेंस ऑफ स्वेज तो उसमें आपको एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट है कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर, उसके लिए आपको मैट्रिकुलेशन और उसमें I T I trade आपका इलेक्ट्रीशियन किंवा वायरमैन या डीजल या मोटर मैकेनिक और उसके साथ साथ तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, तो आप आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट है कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक, जिसके लिए आपको शिक्षागत योग्यता चाहिए मैट्रिकुलेशन और उसके लिए आपको इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन व डीजल या तो motor mechanic I T I certificate रहेगा तो आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट है कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक, इसके लिए भी आप मैट्रिकुलेशन क्वालिफिकेशन और उसके लिए आपको I T I certificate, diesel या मोटर मैकेनिक और उसके साथ आपको तीन साल का एक्सपीरियंस रहेगा। उसके बाद कांस्टेबल लाइनमैन, उसके लिए आपको क्वालिफिकेशन मैट्रिकुलेशन और उसके लिए आपको I T I trade certificate चाहिए इलेक्ट्रिकल वायरमैन या लाइनमैन। तो नेक्स्ट है आपका फिजिकल जो इंटरव्यू होगा उसके बारे में दिया है। हर पोस्ट के लिए उसका हाइट, चेस्ट, वेट दिया है, तो वो पूरा तो दिखा नहीं सकते क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिख दिया हूँ, आप उसको ओपन करके पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं उसका अप्लाई प्रोसेस क्या है, how to apply. तो फ्रेंड्स आज उसके लिए अप्लाई के लिए आपको ऑनलाइन मोड में आवेदन करना पड़ेगा। आप कौन सा भी ऑनलाइन दुकान व सी एस सी सेंटर में जाके आवेदन कर सकते हैं कि वह अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में आवेदन कर सकते हैं। ये रहा उसका website R E C T T dot B S F dot G O V dot in, उसमें लॉगिन करके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उसका आवेदन का स्टार्ट डेट है पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस और उसका लास्ट डेट है उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस। तो आप पंद्रह नवंबर से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और उसका अंतिम तारीख है दिसंबर उनतीस। उसके बाद उसको एप्लीकेशन फ़ी जो कि सौ रुपये है उसको आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जो कि नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या ऑनलाइन माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जानेंगे कि आपको नियुक्ति कहाँ मिलेगा, कहाँ आपका पोस्टिंग मिलेगा। उसमें गुवाहाटी, कोलकाता, हैदराबाद, दिल्ली, जोधपुर, जालंधर, बेंगलुरु, गांधीनगर, इंदिरा, जम्मू, ये सारे लोकेशन में आपको पोस्टिंग मिलेगा। तो फ्रेंड्स फिर से आपको दिखा देता हूँ, ये रहा उसका ऑफिशियल वेबसाइट, मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दिया हूँ। और फिर से दिखा रहा हूँ आपको, रिक्रूटमेंट ओपनिंग में क्लिक करके आप नोटिफिकेशन ओपन कर सकते और ऑनलाइन आवेदन कर सकते। तो दोस्तों कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसे लगा, और जो दोस्तों अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, और बाकी दोस्तों के लिए आप बिल्कुल शेयर कीजिए। धन्यवाद।